ईशान उत्तर पूर्व में, ये देखिए, ये स्थिति पे आप सीढ़ी किस प्रकार से बना सकते हैं, ये आज के वीडियो में देखेंगे। सबसे पहली बात है कि ईशान उत्तर पूर्व में हमको सीढ़ी बचा बनाने से बचना चाहिए। यह एक प्रकार का वास्तु दोष होता है जिससे हमको आर्थिक नुकसान होते हैं और परेशानियां होती हैं। लेकिन आज स्थानाभाव में अनेक जगहों पर इस प्रकार की सीढ़ी या तो पूर्व की तरफ या उत्तर की तरफ या ईशान कोण में बना बनाना पड़ता है। सबसे पहली बात तो ईशान कोण में बनाने से बचें, परंतु विपरीत परिस्थिति में यदि हमको बनाना है तो हम कुछ उपाय करते हुए किस प्रकार से सीढ़ी बनाएं। यदि हमारा घर है, बना बनाया सीढ़ी है, तो उसको भी हम इस प्रकार से संशोधित करा सकते हैं। कैसे करें? देखिए, ये घर की दीवार को छोड़कर आप सीढ़ी का निर्माण करना चाहिए, जिससे ये घर की दीवार से घर पर इसका भार ना आए। ये तरीका है। उसके पश्चात आपको इस जगह पे बनाई हुई सब सीढ़ियां हमेशा हल्का बनाने का प्रयास करें। हल्के बनाने का तात्पर्य है कि इसमें एक कॉलम से ही, एक बीम के द्वारा ही आप सीढ़ी का निर्माण कर लें और सीढ़ी को ओपन बनाने का प्रयास करें। उसको ढके ना, उसको कवर ना करें। चढ़ने के लिए भी सिंपल स्टेप्स बनाएं और उसको हैवी ना बनाएं, बहुत भारी पत्थर का प्रयोग उसमें ना करें। जितना हल्का सीढ़ी आप इस दिशा में, इस जगह में और खुला सीढ़ी बनाएंगे, आपको दोष उतना ही कम होगा और आपको लाभ होगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर सीढ़ी बनाने के लिए आपको हल्का और दीवार से सटाकर सीढ़ी बनाने से बचना है और हल्का सीढ़ी बनाना है, भारी नहीं करना है। इसके ऊपर एक और सावधानी है कि इसके ऊपर आपको इसकी जो ममूटी बनाते हैं उसको भी बनाने से आपको बचना है। इसको ओपन सीढ़ी बना सकते हैं। वास्तु संबंध में और कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट्स में कर लें। सादर धन्यवाद।